हालो गाईज मैंनेम इंब बनीश और यूर वाचिमाई चैनल आज मैं लाएंग आपके लिए 10th क्लास का लाई चैप्टर तो सबसे पहले हैं के दो थियोरी जो वेब थियोरी एंड रिकांड तो डोनों थियोरी मैं आच्छे लिखी हैं तो अभी तो कब ने मेरा जी चैनल सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले जाद हिता बेल नाटुस और विए को भी प्रैस कर लें इन दर नक्स्ट पेज आपक इंपर्टिट को चना है रिफ्लेक्शन अफ लाइट तो डाग्राम भी मने अच्छे से बनाई है then in the last laws of reflection of light in the next page first law of reflection then second law of reflection object क्या होता है image क्या होती है the real image और पर चुल में में क्या हो difference है वो मैंने बताया है तो अगर आपको ज्यादा study से लेटर कुछ material चाहिए तो आप मेरे ब्लाग में भी जिर कर सकते हैं in the next page जो एक definition है little inversion क्रक्टिस्टिक of image found by plane mirror तो क्या क्या क्रक्टिस्टिक्स है वो सब लिखी गई है नेक्स पेज आपके लिए spherical mirror के बारे में बताया गया है जिसमें की first mirror कर के mirror है then your second mirror will be convex mirror तो आई होप आपको डाग्राम अच्छे से बीजविल होगी then some basic term about spherical mirror कर सेंट्र अगरवेचर रेडिस अगरवेचर तो प्रिंसिपल फोकस फोकल लेंद्थ हर एक definition के लिए मैंने एक डाग्राम बनाई है था कि आपको easily समझने में हजानी हो in the next page pole principal axis aperture आगे चलते हैं तो रेडिशन बेट में रेडिस अगरवेचर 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 फोकल लेंद्था है spherical mirror तो उसके लिए एक numerical problem भी मैंने solve करी है तो बिजलिए आपको पता चल जाएगा कि इस relation का क्या फाइदा होने वाला है आपको एक्जाम में नेक्स्ट rules for obtaining image found by mirror तो कुछ rules होते हैं जो भी image बनती है उससे पहले आपको आने चीए तो वो rules हैं यहाँ पर एक rule दोनों mirrors के लिए then three rules again for both convection गंगे mirror तो आप diagram के मादिम से देख सकते हैं अच्छे से यह क्या क्या रूल होते हैं then आपको formation of different type of image बाइकन के mirror तो कन के mirror से कौन कौन सी images बनती हैं उसके बारे में बताया जाएगा कुल में लगके शे केस हैं फर्स्ट केस आपके सामने है then second case जब आपकी image infinity भी बनती है थर्ड केस रेला ने inverted image बनेगी आपकी थर्ड केस में आपको यह notes पसंद आया होंगे अगर आपको यह note पसंद आया है तो प्लीज विडियो को लाइक जूरूर करें और साथ ही साथ अपने फ्रेंट्स के साथ शेयर कर दें आगे चलते हैं case 6 तो case 6 में अगर आपका object infinity भी है तो image गाम आनेगी तो वो focus पे बनने वाली है image आपकी then formation of image by convex mirror तो concave mirror के लिए हम पाड़ चुके हैं तो then convex mirror के लिए अलग से image बनेंगी तो इसमें सिर्फ दो ही case है तो एक case आपके सामने है आपको आपकी image बनेगी focus पे आपको object होने वाला infinity पे आपको आपको कोई भी distance में और किस तरीके से करना है opposite incident ray कर रहे है तो आपको negative लेना है जा positive लेना है real image है तो आपको height को negative में लेना जा positive में लेना है तो यह उसमें लिख है सब then your mirror formula burn upon image plus burn upon object distance equal to burn upon focal length then linear magnification वो किसके एकोल होती है image distance upon object distance image height upon object height से भी आप magnification निकाल सकते है और एक numerical जो की based है magnification पे तो वो भी मैंने solve किया है तो इसलिए आपको पता सिल जाएगा कि magnification कि क्या importance है numerical solve करना में तेना आपके पास है जूजज़ अफ concave mirror तो six जूज़ मैंने लिखे हैं उसके बाद जूज़फ convex mirror तो कहां कहां Convex में reduce किया जाता है तो इसके साथ ही वीडियो खतम आती है तो पिटियो को लाइक करना ना बोले और साथ से साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सब के साथ शेयर करें जल्दी इसका पार्ट तो भी मैं upload करता हूं तब तक कि बाए झाल करें तो पिए एक पार्ट तो